Welcome to my YouTube channel. मैं Sunita Goyal cook with love में आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही टेस्टी और बहुत ही हेल्दी नाश्ता बनाना बताऊंगी। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। यहाँ मैंने एक कटोरी भर के सूजी ली है, मोटी वाली, बारीक वाली, जो भी आपके पास अवेलेबल हो आप वो सूजी ले सकते हैं। और अब हमें क्या करना है, एक कढ़ाई ले लेते हैं। कढ़ाई को हम गैस के ऊपर चढ़ाएंगे और उसमें हम एक चम्मच भर के ऑयल डाल देंगे। ऑयल को अच्छे से गर्म होने देते हैं। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा जीरा। जीरे को चटक जाने देते हैं। और अब हम इसके बाद इसमें डालेंगे पानी। जितना हमने अपना सूजी लिया था उतना ही हम इसमें पानी डालेंगे, उससे ना कम और ना ही ज़्यादा हमें बिल्कुल भी नहीं डालना है। मेजरमेंट का ख़ास ध्यान रखना है। तो पानी हमें जितनी सूजी लेनी है उतना ही डालना है। ज़्यादा पानी डाल देंगे तो फिर वो पतला हो जाएगा और रेसिपी बनाने में आपको प्रॉब्लम हो सकती है। वीडियो को स्किप बिल्कुल ना करिए, स्टेप बाय स्टेप मैं सारी चीज़ें आपको बताऊंगी। हल्का सा डालेंगे इसमें नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। और अब हम पानी को गर्म होने देते हैं और हल्का सा जैसे ही पानी गर्म होगा वैसे ही हम इसमें जो सूजी ली थी वो डाल देते हैं और इस तरह से इसको हम चला लेते हैं। पानी में हम सूजी को लो फ्लेम पर ही कुक करेंगे। आप देख पा रहे हैं हमने ज़्यादा पानी का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं किया है, तो इसलिए हमने इसको चलाते हुए कुक करना है। अगर हम ज़्यादा पानी डाल देंगे ना तो फिर ये हलवा के जैसे बन जाएगा, बट हमें इस सूजी का हमें एक डो के जैसा तैयार करना है, इसलिए हमें पानी का कम ही इस्तेमाल करना है। अगर बारीक वाली सूजी है तो आप उसमें एक कटोरी से भी थोड़ा सा कम ही पानी डालें। तो ये लीजिए एकदम से ट्रांसपेरेंट हो चुका है और अच्छे के अच्छे से ये कुक भी हो चुका है। पर अब हम इसको थोड़ी देर के लिए किसी बाउल में निकालने के बाद इसको ढक के रखेंगे पाँच से छः मिनट के लिए, ताकि ये और अच्छे से फूल जाए। तो इसको हमने बाउल में निकाल लिया है और अब हम इसको रख देते हैं ढक के पाँच मिनट के लिए। तब तक हम दूसरी तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ हमने आलू बॉईल किया हुआ कद्दूकस करके ले लिया है। हमें बॉयल आलू की ही ज़रूरत है। और फिर से हम कढ़ाई को गैस के ऊपर चढ़ाएंगे, दो चम्मच ऑयल डालेंगे, उसमें हम जीरा डालेंगे और जीरे को चटक जाने देते हैं। उसके बाद बारीक चॉप की हुई दो हरी मिर्च डालेंगे।
और हरी मिर्ची को भी भुन जाने देते हैं। सच में नाश्ता बहुत ज़्यादा टेस्टी बनने वाला है। तो अब हम इसमें डाल देते हैं हींग, जिससे हमारे नाश्ते में और भी अच्छा यमी सा टेस्ट आए। हींग से तो वैसे भी अच्छा फ्लेवर आता है किसी भी रेसिपी में। ये एक मीडियम साइज़ का हमने प्याज लिया था, बारीक कट करके इसको भी इसमें डाल देना है। तो इसको भी हमें ज़्यादा गोल्डन ब्राउन होने तक कुक नहीं करना है, बस इसका कलर चेंज हो जाए, मतलब ये ट्रांसपेरेंट हो जाए, बस हमें इतना ही इसको भूनना है। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक करना बिल्कुल ना भूलिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको जो रेसिपी हमारी है नाश्ते की वो कैसी लगी, आपकी परफेक्ट तरीके से बनी या नहीं बनी। वीडियो को स्किप ना करिए ताकि आपकी भी रेसिपी एकदम से परफेक्ट बने। तो थोड़ा सा डाल देते हैं धनिया पाउडर और थोड़ा सा डालेंगे हल्दी का पाउडर है और इसके बाद हम डालेंगे थोड़ा सा गरम मसाला। स्पाइसेस आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कमियाँ ज़्यादा कर सकते हैं। और इसके बाद हम इसमें डालेंगे लाल मिर्च का पाउडर। और सभी चीज़ों को मिक्स करने से पहले हम इसमें डालेंगे नमक। नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालना है। और इस बात का भी ध्यान रखें कि हमने अपने डो में भी नमक डाला है और स्टफिंग में जो हम मसाला तैयार कर रहे हैं उसमें भी नमक डाल रहे हैं। तो प्लीज़ इस चीज़ का ध्यान रखें कि नमक हमें <laughs> उसी हिसाब से डालना है, वरना सभी चीज़ों में आप नमक डालते जाएं डालते जाएं और फिर क्या हो, वो नमक की वजह से खाने के लायक ही ना रहे। तो चलिए कोई नहीं, आप मसाले को फ्राई कर लेते हैं। आलू का जो मसाला हम रेडी कर रहे हैं उसको फ्राई कर लेते हैं। तो बहुत ही टेस्टी सा हमारा मसाला भी बनके रेडी होगा। अब हम डाल देते हैं इसमें हरी धनिया की पत्ती और दो मिनट के लिए हम इसको और फ्राई करेंगे। उसके बाद हम इसको प्लेट में निकाल लेते हैं और इसको हम ठंडा होने देते हैं। जब तक ये हमारा मसाला ठंडा हो रहा है तब तक हम कोई और तैयारी कर लेते हैं। अगर आपने मेरे वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक कर लीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए ताकि हर रेसिपी की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुँचे। तो चलिए बाउल में हमने दो चम्मच भर के मैदा लिया है। आप आटे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, आपकी मर्ज़ी है आप क्या लेना चाहेंगे। थोड़ा सा इसमें डाल देते हैं हम चिली फ्लेक्स और उसके बाद हम इसमें डालेंगे हरे धनिया की पत्ती जो है ना वो, और हल्का सा इसमें भी हम नमक डालेंगे और इसके बाद हम डाल देते हैं धनिया पत्ती। रेसिपी हमारी बहुत ही टेस्टी और बहुत ही क्रिस्पी यमी सी, सच में क्या ही कहूँ मैं कि हमारा नाश्ता कितना टेस्टी बनने वाला है। आप बच्चों को जब भी टिफ़िन में बना के देंगे ना तो बच्चे हफ्ते में दो बार तो ये बनवाना पसंद करेंगे ही करेंगे और बहुत ही इजी तरीके से बन जाता है, बहुत ही आसानी से बन के रेडी हो जाता है। आप इसको कभी भी बना के खा सकते हैं। आपको चाय के साथ खाना है तो चाय के साथ बना के खा सकते हैं। और बच्चे तो सच में रोज़ ही मांगेंगे कि यही खाना है मुझे। और पूड़ी, समोसा, कचौड़ी सब खाना भूल जाएंगे इसके आगे। तो चलिए बातों बातों में हमारा ये घोल था वो भी रेडी हो गया है। आप देख पा रहे हैं इसकी कंसिस्टेंसी कैसी है। तो न ज़्यादा पतली और ना ही ज़्यादा बहुत ज़्यादा गाढ़ी हमें ऐसी चाहिए। इसको भी एक साइड रख देते हैं। तो चलिए जो हमने अपनी सूजी को कुक किया था उसको देख लेते हैं क्या कंडीशन है। अच्छी तरीके से फूल चुकी है ये, बट अभी डो के जैसा हमें इसको रेडी करना है तो हाथों से मसल मसल के जैसे हम डो को चिकना करते हैं ना, वैसे ही इसको भी हमें चिकना करना है। अगर आपके हाथों में ये चिपके तो थोड़ा सा ऑयल लगा सकते हैं आप, पर ये हमने तो जब इसको डो की तरह बनाया तो ये बिल्कुल भी नहीं चिपक रहा था, पर मुझे इसे थोड़ा सा चिकना करना था ना, तो इसलिए हम इसको डो के जैसे मल मल के चिकना कर रहे हैं। आप देख पा रहे हैं जैसे हम नॉर्मली रोटी के लिए डो लगाते हैं ना, ठीक उसी तरह से इसको गोल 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 हमने एक पेड़ा बना लिया है। और अब हम इसको बेल लेते हैं, जैसे रोटी पूड़ी पराठा बेलते हैं ना, ठीक उसी तरह से, कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली। हल्का सा ऑयल लगा लीजिए अगर आपको जैसे हल्की सी प्रॉब्लम हो रही कि कहीं ये चिपक ना जाए। मुझे भी ऐसा डाउट हुआ था तभी तो मैंने ये ऑयल लगाया है इसमें, बट ऐसा कुछ भी नहीं है। अगर चिपकता है तो आप इसमें दो से तीन बूंद ऑयल के लगा सकते हैं। और ये जो इसके जो क्रैक है इसकी आप टेंशन ना लीजिए, इसकी हमें ज़रूरत नहीं है, क्रैक से बने रहने दीजिए। और इसको हम कट कर लेंगे चाकू की सहायता से, क्योंकि इसको हम चौखूटे हिस्से में इसको कट करेंगे। चारों तरफ से इसके हिस्से जो हैं हम जो फटे हुए हैं इसको एक परफेक्ट शेप देंगे। तो चारों तरफ से आप देख पा रहे हैं चाकू से हम इसको कट कर लेते हैं और कितनी ईजिली ये निकल जा रहा है ना, वैसे ही ये चकले पे भी बिल्कुल नहीं चिपकेगा और ना ही बेलन पे। तो अब हम इस तरह से इसको बीच में से कट करेंगे, चार टुकड़े कर लेते हैं इसके।
इस तरह से ये टूट सकता है, पर हम इस तरह से नहीं निकालेंगे क्योंकि ये बीच में अच्छे से कटा नहीं था इसलिए। तो चाकू से ही इसको हल्के से ये ऐसे निकालेंगे ना तो ये निकल आएगा, बहुत ही इजी तरीके से निकलेगा और बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं रखना हमको इसको और बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं करना है, मीडियम रखना है, जैसे रोटी पूड़ी पराठा बनाते हैं वैसे ही। और इसके बीच में हम मसाले की स्टफिंग जो है वो रख देते हैं और दोनों कोनों को हम मिला देंगे इस तरह से, जो भी इसके कोने हैं इस तरह से हम दोनों को चिपका देंगे। बहुत ही इजी तरीके से ये चिपक जाएगा और इस तरह से हम इस साइड से भी दोनों कोनों को चिपकाएंगे। सच में इतना इजी लग रहा था मुझे इसको बनाना कि ढेर सारे बना के रख लूँ, सच में क्या ही बताऊँ मैं आपको। और सबसे बड़ी बात क्या है ना, ये देखने में बड़ा सुंदर लग रहा था मुझे। तो मेन बात ये है कि ये देखने में बड़ा प्यारा लग रहा था, एकदम से फ्लावर जैसा, और बहुत ही सुंदर लग रहा है ये, आप देख पा रहे हैं। चलिए मैं एक और आपको बना के बताती हूँ। ये इस तरह से हम अपनी ये जो हमने कट करके रखा था बेल के, उसके ऊपर स्टफिंग रखेंगे। दोनों कोनों को हम इस तरह से मिला देते हैं और मसाले को इस तरह से सेट कर देंगे दोनों उंगलियों से, और इस तरह से दोनों कोने हम फिर से मिला देंगे। सेम प्रोसेस करना है हमको, बहुत ही इजी तरीके से। ये देखिए कितना सुंदर लग रहा है। चा-, चारों कोने इसके एकदम से नुकीले से निकल के आए हैं ना, ये मुझे बहुत अच्छे लग रहे हैं, एकदम से ऐसा लग रहा है जैसे कोई फ-, फ्लावर बना दिया हो। तो ये देखिए सारा नाश्ता हमने इस तरह से बना के रेडी कर लेना है। बहुत ही प्यारा लग रहा है ना देखने में, ये एकदम पोटली के जैसा। तो चलिए इनको अब हम फ्राई कर लेते हैं। तो इधर हमने ऑयल पहले से गर्म होने के लिए रख दिया था और यहाँ इस तरह से हम एक एक पोटली लेंगे और इसको घोल में डिप करेंगे और एक्स्ट्रा घोल निकालते हुए हम अपने ऑयल में डाल देंगे। सच में सारी पोटलियों को हमें इसी तरह से घोल में डिप करते हुए इसमें हमें डाल देना है। एक्स्ट्रा घोल को निकालते जाइए, मैंने तो खुद ही डाल दिया, आपसे बोल रही हूँ एक्स्ट्रा घोल को निकालते जाइए, पर इसको एक्स्ट्रा घोल निकाल देंगे ना तो इसमें जो शेप है इसका एकदम परफेक्ट बनेगा। परफेक्ट तरीके से ये देखने में बहुत प्यारा लग रहा था। और उसमें ये जो चिली फ्लेक्स और ये धनिया पत्ती ना, ये, ये खाने में तो ये टेस्टी होते ही हैं, पर देखने में भी बहुत प्यारे लग रहे हैं कि सच में मैं क्या ही बताऊँ। आप ट्राई ज़रूर करिए इस तरह से नाश्ता बनाना, बहुत ही अच्छा लगेगा, एकदम से क्रिस्पी सा टेस्टी सा। और ये देखिए हमारी जो पोटलियाँ हैं एकदम से गोल्डन कलर की हो गई हैं और अब हमने इनको उलट-पुलट करते हुए सभी को अच्छे से फ्राई कर लिया है। तो चलिए अब हम इनको निकाल लेते हैं।
सारी पोटलियों को हमें इसमें से निकाल लेना है चम्मच की सहायता से और बहुत ही इजी तरीके से हमारा नाश्ता बन के रेडी हो गया है। वीडियो को लाइक ज़रूर कर लीजिएगा, चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुँचे। चलिए नाश्ते की कर लेते हैं हम प्लेटिंग। और इसको आप किसी भी चटनी के साथ, चाय के साथ या फिर सॉस के साथ, आपकी मर्ज़ी है, आप किस तरह से खाना पसंद करेंगे। आप देखिए कितना क्रिस्पी बना है हमारा नाश्ता। और ट्राई ज़रूर करिए मेरे तरीके से। रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें।